नमस्कार दोस्तों, study iq पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, आज सुबह ही एक नई खबर सामने आई है। एक केस चल रहा था परमानेंट कोर्ट ऑफ arbitration में, पीसीए में, जो कि हेग नीदरलैंड्स में लोकेटेड है। इस केस में जो दो पार्टीज थी, एक तो थी इंडियन गवर्नमेंट और दूसरी पार्टी थी Cairns Energy. Cairns Energy दुनिया की एक बहुत ही जानी मानी ऑयल एंड गैस फर्म है, जिस दोनों के बीच में यहाँ पर केस चल रहा था। ये केस काफ़ी पुराना केस है, लेकिन आज फाइनली पीसीए ने अपनी रूलिंग को सुना दिया है एंड रूलिंग उन्होंने दी है cairn energy के फेवर में, जिसके चलते भारत को एक बहुत ही भारी रकम पे करनी पड़ सकती है, which almost amounts to 10,300 crore. Now यहाँ पे इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि what is this case about और यहाँ पर ये केस की शुरुआत किस तरीके हुई, क्या वजह थी कि ये पूरा का पूरा case permanent court of arbitration में चला गया। ऑल्सो इस केस में जैसा कि आप देख सकते हैं इकोनॉमिक टाइम्स की ये न्यूज़ है, इस केस का कुछ लिंकेज है वोडाफोन वाले केस के साथ भी। अगर आपने वोडाफोन वाले केस को फॉलो किया होगा तो इस साल सितंबर की खबर है, उस उस समय वोडाफोन की केस को लेके भी रूलिंग आई थी और वोडाफोन का जो केस था वो भी जुड़ा हुआ था रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन के साथ। So how are the two cases related, what is retrospective taxation and क्या इंडिया यहाँ पे इस पर्टिकुलर अमाउंट को पे करने वाला है या नहीं, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। अपनी क्वेरीज आप मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। Study iq ऐप को डाउनलोड कर लीजिए from the Google Play Store और फिलहाल ऐप पे चल रही है द बिग क्रिसमस सेल, जिसके चलते आपको सभी कोर्सेज के ऊपर 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट अवेलेबल करवाया जा रहा है। यदि आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं और आने वाले UPSC के 2021 के Prelims की तैयारी कर रहे हैं तो ये कोर्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। इसमें हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को डिस्कस किया है। Right, so as you can see the permanent court of arbitration, ये वाली जो परमानेंट कोर्ट ऑफ arbitration है ये नीदरलैंड्स में लोकेटेड है, प्रिसाइजली सिटी का नाम है हेग, और इन्होंने रूलिंग की है that Indian government was wrong in applying retrospective tax on Cairn. So basically ये इंडियन गवर्नमेंट ने लगभग आज से 12-13 साल पहले यहाँ पे ये केस शुरू हुआ था, जब इंडियन गवर्नमेंट ने रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन का केस लगाया था cairn energy के ऊपर। इनफैक्ट यहाँ पे इन्होंने अपनी रूलिंग में कहा है the arbitration court said Indian government must pay रफली 10,000 करोड़ इन डैमेजेस टू cairn. मैंने यहाँ पे इसको स्टार मार्क किया है, इस नंबर को, इस फिगर को, बिकॉज कई सारे आपको फिगर्स मिल जाएंगे। फिलहाल कुछ लोग बोल रहे हैं 8,000 करोड़ है, कुछ लोग बोल रहे हैं 10,000 करोड़ है, कुछ लोग बोल रहे हैं दस हज़ार दो सौ 45 करोड़ है। अलग अलग फिगर सामने आ रही हैं, बट, अ, जो मोटा मोटा है that is somewhere around 8,000 to 10,000 crore जो कि इंडियन गवर्नमेंट को पे करना पड़ सकता है। नाउ ये केस काफ़ी हद तक सिमिलर है between the Indian government and the Vodafone, जो कि अभी कुछ समय पहले जिसकी रूलिंग सामने आई थी, आप देख सकते हैं सितंबर 27 2020 को ये रूलिंग सामने आई थी और यहाँ पर भी ये जो रूलिंग दी गई थी उसमें भी इंडियन गवर्नमेंट को कहा गया था कि आपको 22,100 करोड़ पे करना पड़ सकता है in taxes to the telecom giant Vodafone, क्योंकि यहाँ पर वोडाफोन के खिलाफ भी ऑलमोस्ट सिमिलर केस बनाया गया था, right. So before we begin, सबसे पहले हमें समझना होगा कि असल में रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन क्या होती है। ये सेम वही कारण है जिसकी वजह से वोडाफोन के साथ केस हुआ था और जिसकी वजह से अब cairn energy वाला केस आपके सामने है। सो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन, जैसा कि ये टर्म आप देख सकते हैं, इसमें दो इंपॉर्टेंट हिस्से हैं, एक है रेट्रोस्पेक्टिव और एक है टैक्सेशन। सो रेट्रोस्पेक्टिव कहने का मतलब कि एक कंट्री जब किसी कंपनी के ऊपर टैक्स लगाती है पीछे समय में जाकर, सो फॉर एग्जांपल इसको और आसानी से समझने के लिए मान लीजिए आज 2020 में एक कंट्री ने एक लॉ पास किया, ठीक है, लेकिन, अ, कंट्री ने, उस देश ने इस, अ, कानून में कह दिया कि हम लॉ तो आज पास कर रहे हैं लेकिन इसके ऊपर जो टैक्सेशन लगेगी ये 2018 से लगाई जाएगी। सो 2 साल पीछे से हम जो अभी तक हमने टैक्स को नहीं लिया था वो भी हम आपसे आज लेंगे। इसकी अगर आप परिभाषा देखना चाहें तो retrospective taxation allows a country to pass a rule on taxing certain products, items or services from a time behind the date on which the law is passed. ठीक है, तो आज 2 साल पहले या फिर 5 साल पहले कभी भी ये कंट्री कर सकती है। ये ऐसा क्यों करती है, कंट्रीज ऐसा क्यों करती हैं? ऑब्वियसली अगर कंट्रीज को लगता है कि कहीं ना कहीं पिछले 2 साल में उनके टैक्सेशन पॉलिसीज में, टैक्सेशन कानूनों में कुछ ना कुछ एनॉमली रही है, कुछ ना कुछ गड़बड़ रही है जिसकी वजह से कंपनीज को ज़्यादा फायदा हुआ है, तो हम ऐसे लूप होल्स को करेक्ट करना चाहते हैं। ठीक है, ये रीज़न होता है कंट्रीज के ऐसे करने का। एंड ऑब्वियसली ये जो पूरा का पूरा अगर ऐसा हम 2 साल पीछे जाके कानून लगाते हैं तो इससे कंपनीज को काफ़ी नुकसान तो होता ही है, बिकॉज उनको काफ़ी ज़्यादा टैक्स भरना पड़ता है। नॉट ओनली कंपनीज को बल्कि जितने भी निवेशक होते हैं उस कंपनी में उनको भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। ऑल्सो आपको बता दूं, भारत अकेला देश नहीं है जहां पे रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन को लेके कानून लाए गए हैं। इसके अलावा बड़े-बड़े country such as US, UK, Netherlands, Canada, Belgium, Australia, Italy, इन सभी कंट्रीज ने अपने अपने देशों में रेट्रोस्पेक्टिव कानूनों के तहत, अ, कंपनीज को टैक्स किया है, राइट। नाउ अब हम डिस्कस कर लेते हैं what exactly is this case जहां पे cairn energy ने इस केस को जीता है। यहां पर Cairn energy दुनिया की एक जानी मानी फर्म है। ये यूरोप की एक leading independent oil and gas exploration and development company है और ये लंदन स्टॉक एक्सचेंज पे भी लिस्टेड कंपनी है। और cairn Energy ने भारत में भी कई सारे एरियाज में ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन किया हुआ है। नाउ हुआ क्या था कि 2006-7 के आसपास की बात है जब cairn Energy इंडिया में प्रवेश कर रही थी। इसके पहले केन केवल बाकी कंट्रीज में थी लेकिन इंडिया में काम नहीं कर रही थी। सो, इन्होंने क्या किया, इन्होंने केन इंडिया जब ओपन किया तो इन्होंने कुछ शेयर्स का ट्रांसफर किया of Cairn India holdings to Cairn India. जब ये ट्रांसफर हुआ तो इनकम टैक्स जो हमारा आयकर विभाग है उनको लगा कि यहाँ पे कुछ ना कुछ घपला हुआ है, जिसके चलते उन्होंने यहाँ पे ये कहा कि आपने कुछ ऐसे कैपिटल गेन्स किए हैं, कुछ ऐसा आपको मुनाफा हुआ है जिसके ऊपर आपने टैक्स नहीं भरा है। उस समय इंडियन इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ ने केन इंडिया के ऊपर एक टैक्स डिमांड लगा दी कि आपको पे करना होगा 24,500 करोड़ रुपया। इसके बाद क्या होता है, जैसे ही इतना बड़ा केस लगाया, ऑब्वियसली जो ये कंपनी थी केन इंडिया, इन्होंने अप्रोच किया इनकम टैक्स अपेलेट ट्रिब्यूनल को और साथ ही में इन्होंने केस फाइल कर दिया दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर भी। सो यहाँ दोनों जगह पे केस चल रहा था और बेसिकली uh, इंटरप्रिटेशन का फर्क था। इंडियन गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग इनको इतना टैक्स पे करना था, लेकिन केन इंडिया के अकॉर्डिंग ये इनके लिए कैपिटल गेन्स नहीं था, तो इनको कोई भी टैक्स पे नहीं करना था, राइट। नाउ जो आईटीएटी वाला केस था, यानी कि इनकम टैक्स अपेलेट ट्रिब्यूनल वाला केस था जो भारत नहीं चल रहा था, वो वाला केस केन्स इंडिया ने लूज कर दिया। दिस वाज अप्रॉक्सीमेटली 2017 की बात है ये। लेकिन जो दिल्ली हाईकोर्ट वाला केस था वो तब भी पेंडिंग पड़ा हुआ है और आज भी वो पेंडिंग ही पड़ा हुआ है। अब क्या हुआ कि 2017 के आसपास की बात है जब केन इंडिया ने इन्होंने मूव कर दिया डायरेक्टली कि हम जाएँगे परमानेंट कोर्ट ऑफ arbitration, कि हमें, हमें अपने जो केस को हम इंटरनेशनल लेवल पे लेके जाना चाहते हैं। और जब ये इंटरनेशनल लेवल पे लेकर गए तो वहाँ पे सुनवाइयाँ होनी शुरू हो गई। लेकिन इस दौरान अथॉरिटीज़, जो इंडियन अथॉरिटीज़ थी, इन्होंने केन इंडिया के शेयर्स को भी सीज कर लिया था एंड इन्होंने जो भी इनके डिविडेंड्स थे उसको भी सीज कर लिया था जो कि कंपनी पे करती थी अपनी पेरेंट फर्म को। सो यहाँ पे केन इंडिया को काफ़ी नुकसान झेलना पड़ रहा था और इसी चीज़ से परेशान होकर असल में इन्होंने फैसला लिया था कि हम परमानेंट कोर्ट ऑफ arbitration जाने वाले हैं। नाउ ये केस चल रहा था परमानेंट कोर्ट ऑफ arbitration में, लेकिन केस को लेके कोई फाइनल सुनवाई नहीं सामने आ रही थी। अगर आप देखें 2017 में केस लगाया गया, उसके बाद 18, 18 में पीसीए ने कहा कि हम आपके केस को जल्द ही सुनने वाले हैं, लेकिन उन्होंने जब फैसला सुनाना था उन्होंने कहा कि हम आपके केस को सुनेंगे, सॉरी फैसला सुनाएँगे फरवरी 2019 में। फरवरी 2019 में जब वो फैसला नहीं सुना पाए तो फिर उन्होंने मार्च में अनाउंसमेंट की कि हम आपके केस को सुनाएँगे 2019 के एंड में। और उसके बाद 2019 के एंड में अक्टूबर के आसपास की बात है, उन्होंने एक और अनाउंसमेंट कर दी कि जो ये दस हज़ार टू फोर्टी सेवन करोड़ वाला केस है इसकी हम अनाउंसमेंट करेंगे मिड 2020 में। अब फाइनली 2020 आ चुका है और 2020 का भी एंड आ चुका है। May be due to Covid nineteen शायद सुनवाइयाँ ना हो रही हों, लेकिन अब फाइनली यहाँ पे अनाउंसमेंट हो चुकी है।
एंड सबसे पहले ये वाली रिपोर्टिंग की गई थी रॉयटर्स के द्वारा। इन्होंने आज बताया, आज सुबह की ही खबर है, Cairns Energy wins investment treaty arbitration against India over tax dispute. Now arbitration court ने एग्जैक्टली क्या कहा है? सबसे पहले तो arbitration कोर्ट ने कहा है कि ये जो मुद्दा था ये केवल टैक्स से जुड़ा हुआ नहीं था बल्कि इन्वेस्टमेंट से भी जुड़ा हुआ था, इसीलिए यहाँ पर ये जो, अ, जुरिस्डिक्शन है इंटरनेशनल arbitration कोर्ट की, ये बिल्कुल जायज़ है, बिल्कुल वाजिब है। साथ ही में इन्होंने ये भी कहा है कि ये वाला जो केस वोडाफोन arbitration केस से काफ़ी ज़्यादा जुड़ा हुआ है और यहाँ पर भारतीय सरकार ने एक ब्रीच की है, उन्होंने उल्लंघन किया है of the guarantee of fair and equitable treatment, जिसके चलते भारतीय गवर्नमेंट को ये वाली अमाउंट इनको पे करनी होगी। ऑब्वियसली यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट के पास पूरा पूरा हक है कि वो इस रूलिंग को के खिलाफ अपील कर सकते हैं, इसके खिलाफ ऑब्जेक्ट लगा सकते हैं और बोल सकते हैं कि हम चाहते हैं कि केस को दोबारा पढ़ा जाए, सुना जाए, right. And in fact India ने सेम चीज़ करी थी with respect to Vodafone also. Vodafone वाला जो हमारा 22,100 करोड़ बचा हुआ है उसको लेकर भी इंडिया ने अभी डिसाइड करना है कि वो पेमेंट करनी है या फिर हमने उस केस को अपील करना है। ये दोनों की दोनों चीज़ें अभी तक इंडिया ने कोई स्टैंड नहीं लिया है, लेकिन जैसा कि आप देख सकते हैं आज दोपहर की ही बात है, इंडियन गवर्नमेंट ने एक रिप्लाई इतना दे दिया है कि हम arbitration अवार्ड को पहले स्टडी करेंगे और उसके बाद सभी तरह के जो ऑप्शंस हैं उनको एक्सप्लोर किया जाएगा, राइट। सो क्या होता है एग्जैक्टली वो देखना बाकी है। फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you for listening, stay tuned and stay.